Hey guys, welcome back to our YouTube channel R.N. Education Foundation. This is Vibhu Pandey. आज पढ़ने वाले हैं class11thbiology का chapter 6 anatomy of flowering plant. Previous video में हमने क्या डिस्कस किया था, हमने मॉर्फोलॉजी, एक्सटर्नल मॉर्फोलॉजी डिस्कस की थी। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे anatomy. anatomy मतलब इंटरनल स्ट्रक्चर और फीचर्स को पढ़ेंगे कि प्लांट में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं। और ये टॉपिक आपके लिए हो-, होने वाला है बहुत इंपॉर्टेंट, एग्जाम में इससे क्वेश्चंस बनते हैं। तो गाइज बिना देर किए आइए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक, ठीक है। तो, आ, जैसा कि आप देख रहे हो प्लांट का, आ, सॉरी चैप्टर का जो नेम है वो क्या है, anatomy of flowering plant. Anatomy है तो हमें anatomy से स्टार्ट ही करना है। तो देखते हैं, तो आप देखिए कि अगर आप दो प्लांट को कंपेयर करिए, उनकी मॉर्फोलॉजी को कंपेयर करिए, तो आपको बहुत सारी सिमिलरिटीज दिखेंगी और साथ-साथ में वेरिएशंस भी दिखेंगे कि कोई हर्ब है, कोई श्रब है, कोई ट्री है, ठीक है, और, आ, कुछ वुडी है, कुछ कम वुडी है। तो इस तरह से आप में कुछ वेरिएशंस दिखेंगे जैसे कि ऑर्गेनिजम्स में होते हैं। प्लांट एंड एनिमल दोनों में ऐसा दिखाई देता है। लेकिन अगर हमें उनमें, अ, सही सही डिफरेंस बताना है तो हम सिर्फ मॉर्फोलॉजी या एक्सटर्नल कैरेक्टर्स को नहीं देखेंगे, हम उनके इंटरनल, अ, फीचर्स को या इस, अ, एक्सटर्नल कैरेक्टर्स को, इंटरनल कैरेक्टर्स को भी क्या करेंगे, काउंट करेंगे उनके बीच में डिफरेंस और सिमिलरिटी को देखने के लिए। इस चैप्टर में हम इंट्रोड्यूस करेंगे ऐसे आपको कुछ फैक्ट्स जिससे आप क्या कर पाओगे, internal structure and functional organisation higher plant का आप यहाँ पे पढ़ने वाले हो, ठीक है। इसको दो internal structure of plant is called anatomy. आपको प्लांट के इंटरनल स्ट्रक्चर्स को पढ़ना है। Plants have the cell as the basic unit, cells are organise into tissues and turn the tissue are organise into organs, ठीक है। ये तो आपको पता है प्लांट में ऐसा कुछ होता है कि सेल्स हैं, सेल्स ऑर्गेनाइज होकर टिश्यू बनाती हैं, टिश्यू ऑर्गेनाइज होकर के क्या बनाते हैं, ऑर्गन्स। और ये डिफरेंट ऑर्गन क्या है, डिफरेंसेस रखते हैं their internal structure. जैसे अगर मैं आपसे बोलूं कि बनियान ट्री है, उसके, अ, ऑर्गन्स और किसी हर्ब के ऑर्गन, जैसे कि मिंट ले लूं, तो दोनों के ऑर्गन्स में काफी डिफरेंस होगा ना। तो इन्हीं डिफरेंसेस को हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। जैसे within angiosperm the monocot and dicot are also seen to the anatomically different, दोनों डिफरेंट होंगे। इंटरनल स्ट्रक्चर भी क्या होगा, अ, internal structure also shown adaptation to diverse environment, ठीक है। सबसे पहले हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, the tissue system.
पहले मैं आपको बता दूं कि हम क्या सीखेंगे। पहले टिश्यू सिस्टम पढ़ेंगे पहले टॉपिक में, ठीक, उसके बाद anatomy of the dicot and the monocot plant, ठीक, ये दो टॉपिक्स हैं, इसमें से पहला टॉपिक टिश्यू सिस्टम हम पढ़ने वाले हैं। देखिए मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट के लिए काफ़ी बोरिंग होता है, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर anatomy आपने सही से सीख ली तो आगे आने वाले चैप्टर्स की जो क्लैरिटी होती है कंसेप्ट की बहुत आसान हो जाती है, और इतना भी मुश्किल नहीं है और ना ही इतना बोरिंग है। तो आप बिना देखिए, आपको, अ, कुछ अच्छे स्टूडेंट जिनको आप अपनी क्लासरूम में या फिर आप जैसा भी आप दे-, देखते होगे कि ये कैसे हमसे डिफरेंट है, तो आप में और उसमें इतना ही डिफरेंस होता है कि आपने क्या किया, कुछ टॉपिक्स को बोरिंग लग रहा है तो छोड़ दिया, स्किप कर दिया, लेकिन एक अच्छा स्टूडेंट क्या करता है, हर टॉपिक पे इक्वल फोकस देता है। हाँ, एक बार में आपको लगेगा कि बोरिंग है, लेकिन जब आप उसको बार-बार पढ़ोगे ना तो आपको अच्छा लगने लगेगा। तो आप मेरी एक बात मानो कि आपको जो टॉपिक बोरिंग लगे ना, आप उस पर एक्स्ट्रा टाइम देना शुरू करो, देखो आप में चेंजेस आएंगे और आपको वो टॉपिक अच्छे लगने लगेंगे, ठीक है। The tissue system, we are discussing type of tissues based on the type of cell present, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि उनकी जो टाइप्स ऑफ सेल प्रेजेंट हैं या उनका जो लोकेशन है उसके अकॉर्डिंग हम प्लांट बॉडी में सेल को पहले समझेंगे, ठीक है। लोकेशन के अकॉर्डिंग स्ट्रक्चर पढ़ेंगे उनका और लोकेशन पढ़ेंगे। यहाँ पर हमको तीन तरह के टिश्यूज आपको दिखेंगे, तो उन तीन तरह के टिश्यूज को हम इस इसमें यहाँ पे पढ़ने वाले हैं, ठीक है। वो तीन तरह के टिश्यूज क्या है, पहला हमारा क्या हो जाएगा, हमारा है एपिडर्मल टिश्यू, ठीक है, दूसरा फंडामेंटल टिश्यूज एंड तीसरा है वैस्कुलर या फिर कंडक्टिंग टिश्यू सिस्टम, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, ठीक है। पहला जो टिश्यू सिस्टम क्या है, epidermal tissue system. The epidermal tissue system form the outermost covering, most important part, outermost covering of the whole plant body and comprises the epidermal cells, stomata and the epidermal appendages, the trichomes and hairs, ठीक है। The epidermis is the outermost layer of the primary plant body. तो आपको यहाँ पे इतनी चीजें केवल ध्यान रखनी है कि जो पूरी प्लांट बॉडी है उसके ऊपर जो आउटर कवरिंग आपको दिख रही है, जिससे उसका एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से कांटेक्ट हो रहा है, वही हमारे एपिडर्मल टिश्यूज बनाते हैं, ठीक है। जैसे स्टोमेटा हो गया, ट्राइकोम्स हो गया, रूट हेयर्स हो गया, ये सारी चीजें, ठीक है, उनके ऊपर की कवरिंग। चलिए, epidermis usually the single layered, जैसे कि हमारी बॉडी में एपिथेलियल सेल्स होती हैं वो सिंगल लेयर में होती है, वैसे एपिडर्मिस भी क्या होता है, यूजुअली ये सिंगल लेयर्ड होता है। कैसा होता है, single layered. Epidermal cell are the parenchymatous. कैसी होती है ये, पैरेन्काइमेटस मतलब पैरेन्काइमा से भी बनी हो सकती है और थोड़े अमाउंट में साइटोप्लाज्म इनकी लाइनिंग में पाया जाता है, ठीक है। और लार्ज वैक्यूल्स, जैसे कि प्लांट सेल में आपने देखा होगा बहुत सारी वैक्यूल्स, बहुत बड़ी वैक्यूल्स पाई जाती हैं, प्रोमिनेंट होती हैं, वो भी पाया जाएगा।
The outside of the epidermis is often covered with waxy layer. एक चीज यहाँ पे देख लीजिए जिसको क्यूटिकल बोलते हैं, जो एपिडर्मिस होता है वो अपने ऊपर क्यूटिकल की एक लेयर रखता है जो कि प्रिवेंट करता है इसको लॉस ऑफ वाटर से। किससे? वाटर लॉस से। हम्म, लेकिन क्यूटिकल कहाँ एब्सेंट होती है? रूट में एब्सेंट होती है। Stomata are the structure present in the epidermis of leaf. जो स्टोमेटा है वो कहाँ पाया जाएगा? पत्तियों में पाया जाएगा, एपिडर्मिस पर ही पाया जाता है। ये, अ, रेगुलेट करता है transpiration. transpiration मतलब जो वाटर है उसका रिमूवल, ठीक, जो इनसाइड, अ, रूट भेजती है स्टेम, स्टेम से ब्रांचेस और leaf तक पहुँचता है। उसके बाद जो एक्स्ट्रा एक्सेस वाटर होता है क्या किया जाता है, उसको वेपर फॉर्म में बॉडी के बाहर निकालते हैं प्लांट, उसको बोलते हैं हम transpiration. फिर गैसेस एक्सचेंज भी करता है, कार्बन डाइऑक्साइड दिन में अंदर लेगा, ठीक है, और रात को जो है ऑक्सीजन अंदर लेगा, या ये सब करता है। दिन में भी ऑक्सीजन की उसको जरूरत होती है रेस्पिरेशन के, लेकिन photosynthesis के रिजल्ट में जो ऑक-, आपको वो बनता है, आपका क्या कहते हैं, ऑक्सीजन बनता है, उसी को यूटिलाइज कर लेता है, वो तो बाहर से लेने की जरूरत नहीं है। जो स्टोमेटा होता है ये दो बीन शेप सेल से कंपोज होता है, इसको गार्ड सेल्स बोलते हैं, और ये इनक्लोज करता है स्टोमेटल ओपनिंग, ठीक है, स्टोमेटल पोर जो होता है उसको ओपन या क्लोज करेगा। In grasses the guard cells are the dumbbell shape. Grasses में क्या होगा, जो गार्ड सेल है वो कैसी होती है, डम्बल शेप होती है। कैसी होती है, डम्बल शेप। और outer wall of the guard cell away from the stomatal pore are the thin and inner walls stomata are the highly thickened. Inner wall thick होती है, आउटर वॉल क्या होती है, थिन होती है, हाईली थिक होती है इनर वॉल, ठीक है। जो गार्ड सेल होती है ये क्लोरोप्लास्ट भी अपने अंदर रखेगी, आपको भी मैं दिखाऊँगा कि कैसे क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, और रेगुलेट करती है ओपनिंग क्लोजिंग, किसकी, स्टोमेटा की। स्टोमेटा की ओपनिंग क्लोजिंग यही रेगुलेट करेगी, ठीक है, ये दोनों रेगुलेट करते हैं, कौन, गार्ड सेल। फिर कुछ टाइम, आ, कभी-कभी आपको देखने को मिलेगा कुछ एपिडर्मल सेल हैं, in the vicinity of the guard cell become the specialize in their shape and size and known as the subsidiary cell. तो यहाँ पे सब्सिडियरी सेल क्या है कि गार्ड सेल के बगल कुछ सेल्स होंगी, वो क्या होंगी, यहाँ पर डेवलप हो जाती हैं, जिसको हम सब्सिडियरी सेल बोलते हैं, जो उनको क्या करती हैं, हेल्प करती हैं, ठीक है। द, और जो स्टोमेटल अपर्चर होता है गार्ड सेल और सराउंडिंग सब्सिडियरी सेल का, इनको दोनों को मिला करके स्टोमेटल अपर्चर बोलते हैं। चलिए देखते हैं। पहला है यहाँ पर डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन स्टोमेटा का। यहाँ पे आपको देखिए बीन शेप की क्या मिल रही है, बीन शेप की आपको सेल दिखाई दे रही है ना, ठीक, ये दो बीन शेप की सेल है, ये गार्ड सेल्स हैं। बीच बीच में आपको यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, क्लोरोप्लास्ट दिखाई दे रहा होगा कहोगे, ठीक। और इसके बीच में जो ये स्पेस है यही स्टोमेटल पोर है, स्टोमेटल ओपनिंग भी बोलते हैं। गार्ड सेल बता दिया, क्लोरोप्लास्ट। हाँ, साथ में जो इस, अ, गार्ड सेल के बगल में आपको जो सेल्स दिखाई दे रहे हैं, ग्रीन कलर का जो मास दिखाई दे रहा है, सेल मास दिखाई दे रहा है, वही क्या है, हमारी सब्सिडियरी सेल है, ठीक। और उसके ऊपर आपकी एपिडर्मल सेल जो कि एपिडर्मिस से बनी हुई है दिखाई दे रही है, ठीक है। ये तो नॉर्मली प्लांट में है, लेकिन यहाँ पे ग्रास में आपको दिखाई दे रहा है डम्बल शेप का। यहाँ पे देखिए डम्बल कैसा होता है, ऐसा होता है, तो ऐसे डंबल शेप की आपको सेल्स दिखाई दे रही हैं, बाकी स्ट्रक्चर दोनों में कॉमन है। हम्म, जो एपिडर्मिस की सेल होती हैं ये बहुत सारे हेयर्स को भी अपने साथ रखती हैं, जैसे रूट हेयर, ठीक। ये यूनिसेलुलर होता है, बहुत खास बात आपको यहाँ ध्यान रखनी है, जो रूट हेयर है वो यूनिसेलुलर होता है। Elongation of the epidermal cell and help absorb water and mineral, ठीक है, ये वाटर और मिनरल को एब्जॉर्ब करने में मदद करता है। Stem the epidermal hairs are called the trichomes. जो स्टेम होता है, स्टेम पे जो एपिडर्मल हेयर्स होते हैं उनको ट्राइकोम्स बोलते हैं। ट्राइकोम्स क्या है? इन शूट सिस्टम, अगर शूट सिस्टम में आपने भी देखा होगा कभी-कभी आपको स्टेम में भी हेयर्स दिखाई देंगे। ये यूजुअली कैसे होते हैं? मल्टी सेलुलर। आपको यहाँ पे एक चीज याद रखनी है, रूट हेयर्स जो होते हैं <coughs> वो क्या होते हैं? यूनिसेलुलर, लेकिन स्टेम हेयर क्या होते हैं? वो मल्टीसेलुलर होते हैं। ब्रांच्ड भी हो सकते हैं, अनब्रांच भी हो सकते हैं, सॉफ्ट भी हो सकते हैं, स्टिफ भी हो सकते हैं। जैसे नेटल में क्या होते हैं? स्टिफ होते हैं, और इवन भी सिक्रीटरी, कुछ सिक्रीट भी कर सकते हैं। ट्राइकम्स क्या करते हैं? Preventing the water loss due to the transpiration, ठीक है, ये हो गया। तो हमने यहाँ पे क्या पढ़ा, हमने एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम कंप्लीट किया, जिसमें हमने क्या पढ़ा, स्टोमेटा के बारे में पढ़ा है, और हमने एपिडर्मिस के बारे में पढ़ा, और उसमें जो ट्राइकोम्स होते हैं उनके बारे में पढ़ा है, ठीक है। जो पॉइंट नंबर टू हम पढ़ने वाले हैं that is the ground tissue system. ये क्या है? The all tissues except the epidermal and the vascular bundle constitute the ground tissue. मतलब एपिडर्मिस को छोड़ करके और वैस्कुलर बंडल्स को छोड़ करके, मतलब जाइलम और फ्लोएम को छोड़ करके बाकी सभी क्या हैं, ग्राउंड टिश्यू हैं। ये सिंपल टिश्यूज से बने होते हैं जो कि पैरेन्काइमा की तरह होंगे, कॉलेनकाइमा की तरह होंगे और स्केलेरेनकाइमा होते हैं। तीन होते हैं, parenchyma, collenchyma, sclerenchyma. Sclerenchyma dead होता है ना आपका, जैसे आपने देखा होगा नारियल, नारियल के ऊपर जो हेयर्स होते हैं वो जो मांस है आपका वो स्क्लेरेनकाइमा से बना है। आपको चेस्टनट के ऊपर जो कवरिंग होती है, हार्ड शेल होती है, वो भी क्या है, स्क्लेरेनकाइमा है। पैरेन्काइमेटस सेल जो होती हैं वो प्रेजेंट होती हैं कॉर्टेक्स में, ठीक। Pericycle, pith and the medullary rays in the primary stem. Stem जो प्राइमरी स्टेम होता है और रूट, उनके कॉर्टेक्स, पेरिसाइकल, पिथ और मेडुलरी रेज में ये पाए जाते हैं। और लीव्स में ये कहाँ पाए जाते हैं? ये thin walled chloroplast containing cells में पाए जाते हैं, जिसको हम मीजोफाइल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मीजोफाइल। आइए मैं स्ट्रक्चर में आपको दिखा देता हूं। हाँ, इसका स्ट्रक्चर नहीं दिया गया है आपको, आप यहाँ पे अगला वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम पढ़िए, जो कि क्या है, the vascular tissue system.
ठीक, वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम क्या होता है? वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम होता है कॉम्प्लेक्स टिश्यू से बना हुआ। किससे बना हुआ? कॉम्प्लेक्स। देखिए प्लांट में जो, अ, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होता है, परमानेंट टिश्यू होता है, तो वो क्या है, जो परमानेंट टिश्यू है वो कैसा है, दो तरह का होता है, सिंपल एंड कॉम्प्लेक्स। तो यहाँ पे हम क्या पढ़ना है, वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम, तो ये कॉम्प्लेक्स टिश्यू होता है। ठीक है, तो कॉम्प्लेक्स टिश्यू जो है फ्लोएम एंड जाइलम, क्या होते हैं? Phloem and xylem. आप यहाँ पे देख लीजिए डायग्राम में, पहले ध्यान से देखिए, यहाँ पर जो प्लांट है, प्लांट में यहाँ पर फ्लोएम आपको दिख रहा होगा और बीच में आपको जाइलम। फ्लोएम क्या करता है? फ्लोएम हमारा फूड, जो पत्तियां जो फूड बनाती हैं उसका ट्रांसफर होता है, और जाइलम में जो वाटर बनता है उसका ट्रांसफर होता है। ठीक है, यहाँ पे हमने ये देख लिया। कभी-कभी इस तरह से भी अरेंज होता है, ऊपर की तरफ फ्लोएम, नीचे की तरफ जाइलम, और कभी-कभी इस तरह से होता है phloem, cambium and xylem. Cambium क्या सेकेंडरी ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल है प्लांट्स में। ठीक है, तो जो पहला तरीका था रेडियस पे सारी चीजें यहाँ पे देखिए रेडियस पे प्रेजेंट है ना, रेडियस के अकॉर्डिंग, तो इसको रे-, रेडियल अरेंजमेंट बोलेंगे। दूस-, यहाँ पे दोनों जुड़े हुए हैं जाइलम फ्लोएम, तो उनको कॉन्जुगेटेड बोलेंगे, और यहाँ पर कॉन्जुगेटेड लेकिन ओपन, क्योंकि बीच में कैम्बियम की एक लेयर आ जाती है। तो ये तीन बेसिक डिफरेंस हैं आपके। ठीक है, चलिए, तो यहाँ पे मैंने आपको बताया वैस्कुलर टिश्यूज के बारे में। ठीक है, यहाँ पे क्या बोल रहा है, in dicots cambium is the present between phloem and xylem. Cambium dicot में प्रेजेंट होता है, इसके वे-, ऐसे वैस्कुलर बंडल को क्या करते हैं, cambium possess the ability to the secondary xylem and phloem tissues are hence are called the open vascular bundle. ठीक है, सेकेंडरी जाइलम और फ्लोएम को ये, अ, बनाता है, इसलिए इसको सेकेंड ओपन वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। सॉरी, जो, जो फ्लोएम और जाइलम के बीच की लेयर होती है वो कैम्बियम कैरी करता है, इसलिए इसको ओपन वैस्कुलर बंडल बोलते हैं। और मोनोकॉट में क्या होता है, मोनोकॉट में ऐसा पाया जाता है कि जो वैस्कुलर बंडल है उनके पास कोई कैम्बियम प्रेजेंट ही नहीं होता, क्योंकि उसमें सेकेंडरी ग्रोथ नहीं होती इतनी, तो इसलिए इनको क्या बोलते हैं, ये कोई भी सेकेंडरी टिश्यू रखते ही नहीं, इसलिए इनको हम क्लोज्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको, बोलेंगे क्लोज्ड वैस्कुलर बंडल। जबकि यहाँ पे सेकेंडरी ग्रोथ हो रही थी, अभी इसमें बीच में ग्रोथ हो सकती है, मोटाई बढ़ सकती है तने की, स्टेम की, यहाँ पे ओपन वैस्कुलर बंडल बोलेंगे। जब जाइलम फ्लोएम जो है अरेंज होते हैं अल्टरनेट, तब उनको हम रेडियल बोलेंगे। एक बार जाइलम एक बार फ्लोएम आपको दिखाई देगा। ठीक, रूट इन द, और <coughs> कंजॉइंट टाइप के वैस्कुलर बंडल्स क्या होते हैं, जाइलम और फ्लोएम जॉइंट होते हैं एक दूसरे पर। ठीक है, और इसी वजह से इसको हम क्या बोल रहे हैं, कंजॉइंट। ठीक है, तो हमारा जो ये पहला टॉपिक था जाइलम और फ्लोएम, ये वाला टॉपिक हमारा यहाँ पे कवर हो गया है। तो इस वीडियो में हमने क्या-क्या देखा है, इसमें हमने देखा है, आ, पहला हमने कौन सा टिश्यू सिस्टम देखा था आपको, पहले तीन टिश्यू सिस्टम के बारे में हमने इसमें बात की थी ना। तो यहाँ पर जो आपकी तीन टिश्यू सिस्टम है, पहला हमारा क्या है, एपिडर्मल सेल है। क्या है, एपिडर्मल सेल जिसमें पाया गया, तो उसको हम क्या बोलेंगे, एपिडर्मल टिश्यू सिस्टम, जो कि एपिडर्मिस जो प्लांट के चारों तरफ कवरिंग होती है, आउटर कवरिंग होती है, उसको बनाते हैं। दूसरा हमने क्या पढ़ा, दूसरा हमने क्या पढ़ा, दूसरा पढ़ा है The ground tissue system. Ground tissue system क्या है? जो जितने भी एपिडर्मल और वैस्कुलर बंडल को छोड़ करके टिश्यू प्लांट में पाए जाते हैं वो क्या होते हैं? ग्राउंड टिश्यू सिस्टम होते हैं। ठीक, ये हमने इसको देखा। और तीसरा हमने क्या देख लिया? तीसरा हमने वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम देख लिया। वैस्कुलर टिश्यू सिस्टम में हमारे जाइलम, फ्लोएम और कैम्बियम की बात हो रही थी और उनका अरेंजमेंट हमने यहाँ पर देखा। ठीक है, तो नेक्स्ट वीडियो में हम आगे का टॉपिक डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स आई, आई होप आपको ये चीज़ें समझ में आई होंगी। आप हमारे वीडियोज़ के साथ जुड़े रहिए। आगे आने वाले जो वीडियोज़ हैं उसमें आपको मैं इनसे आगे आपकी मॉर्फो, जो मॉर्फोलॉजी के बाद anatomy की बात होती है वो anatomy आपको अच्छे से पढ़ाऊंगा। So guys, like and subscribe our channel. Thanks for watching.